अगर आप दो हज़ार रुपये की रेंज में एक अच्छा Bluetooth speaker बाय करना चाहते हैं तो आप बोट कंपनी के स्पीकर को कंसीडर कर सकते हैं। बोट एक इंडियन कंपनी है जो काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो रही है और इसके काफ़ी सारे ऑडियो प्रोडक्ट्स आपको मार्केट में मिल जाएंगे। वीडियो को एंड तक देखिएगा। आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे बोट कंपनी के कुछ one of the best speakers के बारे में जो दो हज़ार रुपये की रेंज में आप ख़रीद सकते हैं। आप देख रहे हैं BestWale, यहाँ मिलता है आपको शानदार कंपैरिजन, बेहतरीन रिव्यू। ऐसी वीडियोस पाते रहने के लिए चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिए। वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दें, जो प्रोडक्ट हम आपको बताते हैं सभी की प्राइस घटते बढ़ते रहते हैं, इसलिए सभी की लिंक्स हमने नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दे दी है। वहां जाकर आप इनका लेटेस्ट प्राइस चेक कर सकते हैं और बाय करना चाहें तो बाय भी कर सकते हैं। नंबर वन पर है हमारा boAt Stone 650। ये जो स्पीकर है ये तीन कलर वेरिएंट में आपको मिलता है, ब्लैक, रेड और ब्लू। इसकी फीचर्स की बात कर लेते हैं। इसमें बैटरी जो है वो 1800 सौ एम एच की आती है। कंपनी क्लेम करती है कि सात घंटे का ये आपको प्लेबैक टाइम देती है। इसका जो वोल्टेज है वो 10 वॉट का इसमें आपको मिलता है और इसका जो वज़न है वो 655 ग्राम के आसपास का रहता है। कंपनी क्लेम करती है कि ढाई घंटे में फुल चार्ज हो जाता है। माइक्रोफोन, इसमें एक माइक्रोफोन दिया गया है और इसमें ऑक्स केबल और एस डी Support इसमें मिलता है, यानी कि आप इसमें एस डी कार्ड लगा सकते हैं। वाटरप्रूफ की बात करें तो ये I P X five standard के साथ वाटर और डस्ट रेजिस्टेंस के साथ आता है और वारंटी इसमें आपको एक साल की मिलती है और इसका जो प्राइस है वो दो हज़ार रुपये के आसपास का रहता है। नंबर टू पर है हमारा boAt Stone two zero one A. ये जो स्पीकर है ये एलेक्सा के साथ आता है, यानी कि एक स्मार्ट स्पीकर है और इसके अंदर आपको इनबिल्ट एलेक्सा मिलता है। इसके लिए आपको ऐप के द्वारा कुछ करना पड़ता है, वो आप देख सकते हैं इसकी लिंक्स पर जाकर, और एलेक्सा इसमें आप चला सकते हैं। सेम फीचर के साथ ही एक और मॉडल आता है इसी कंपनी का, वो है 200A। इस स्पीकर का नाम है 201A और उस दूसरे का नाम है 200A। दोनों की लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। बात करते हैं इसकी फ़ीचर्स की, तो ये 2000 एम एच के साथ आता है। ये छः घंटे का प्लेबैक टाइम देगा अगर आप इसे 18% वॉल्यूम पर चलाएं। कंपनी क्लेम करती है कि इसमें आपको तीन वॉट का स्पीकर है और इसका जो वज़न है वो 240 ग्राम का है। इसमें आपको तीन घंटे लगते हैं चार्ज करने में और इसमें आपको एक माइक मिलता है और इसमें आप ऑक्स केबल लगा सकते हैं लेकिन एसडी कार्ड नहीं लगा सकते। ये वाईफाई से भी कनेक्ट हो सकता है। वाईफाई ये मोबाइल वाला वाईफाई या कुछ और, इसके बारे में आप डिटेल में पढ़ लीजिएगा, लेकिन इसके अंदर वाईफाई कनेक्टिविटी अवेलेबल है। वाटरप्रूफ की बात करें तो I P X six water splash और डस्ट और शॉक रेजिस्टेंस के साथ आता है, यानी कि ये अगर गिर जाए तो कंपनी क्लेम करती है कि इसको नुकसान नहीं पहुंचता है। इसमें वाटर, पानी के छींटे पड़े या धूल पड़े तो उससे भी इसको कोई नुकसान नहीं पहुंचता।
वारंटी की बात करें तो ये एक साल की वारंटी के साथ आती है। इसका जो प्राइस है वो डेढ़ हज़ार रुपये से लेकर दो हज़ार रुपये के बीच में रहता है। इसका जो दूसरा मॉडल है वो भी आप चेक कर लीजिएगा, वो भी शायद थोड़ा महंगा या सस्ता रहता है, तो दोनों के लिंक्स मैं नीचे दे दूँगा। नंबर थ्री पर है boAt Rugby. ये जो स्पीकर है ये रग्बी जैसे डिज़ाइन का है और इसमें ब्लैक और ब्लू दो कलर में आपको मिलता है। इसके फीचर्स की बात करते हैं तो अट्ठारह सौ एम एच की बैटरी के साथ आता है, जो कि आठ घंटे का आपको प्लेबैक देता है अगर आप इसे सत्तर परसेंट वॉल्यूम पर चलाएं। इसमें आपको दस वाट का ऑडियो मिलता है, यानी कि पाँच पाँच वाट के दो स्पीकर हैं तो आप मान लीजिए कि दस वाट का इसमें आपको ऑडियो मिलेगा। इसमें चार सौ नब्बे ग्राम का इसका वेट रहता है। और इस एक बात याद रखिए, जो वेट मैं आपको बता रहा हूँ वो कम ज़्यादा हो सकता है, कंपनी क्लेम करती है लेकिन कभी वो ऊपर नीचे भी जा सकता है। तो इसका अप्रोक्सीमेट हम मान लेते हैं चार सौ नब्बे ग्राम का इसका वज़न रहता है और ये ढाई घंटे में फुल चार्ज हो जाता है। इसमें एक माइक्रोफोन दिया गया है और एक ऑक्स केबल का सपोर्ट दिया गया है, यानी कि आप इसमें ऑक्स केबल लगा सकते हैं, लेकिन इसमें आप एसडी कार्ड नहीं लगा सकते। वाटरप्रूफ की बात करें तो कंपनी ने कहीं ये शो नहीं किया है कि ये वाटरप्रूफ है या नहीं। और वारंटी की बात करें तो एक साल की वारंटी के साथ आता है। इसका जो प्राइस है वो सत्रह सौ रुपये के आसपास का रहता है। नंबर फोर पर है boAt Stone 300। काफ़ी अच्छा कलर में और काफ़ी यूनिक डिज़ाइन में ये आपको मिलता है। इसमें आपको तीन कलर मिलते हैं। इसका जो डिज़ाइन है वो शॉक प्रूफ जैसा बना हुआ है, यानी कि अगर गिर जाए तो उसको नुकसान ना पहुंचे। देखिए इसमें आपको 1500 कंपनी क्लेम करती है कि 1500 एम एच की इसके अंदर बैटरी है, जो कि 6 घंटे का प्लेबैक टाइम आपको देती है और 5 वाट का स्पीकर है। इसका जो वज़न है वो 210 ग्राम का है और इसके अंदर एक माइक्रोफोन है। इस, इसमें आप ऑक्स केबल लगा सकते हैं, लेकिन आप एसडी कार्ड नहीं लगा सकते। इसमें एसडी कार्ड का जो है वो मैं क्लियर नहीं हूँ, मुझे जहाँ तक जानकारी पता है इसके अंदर आप एसडी कार्ड नहीं लगा सकते। और वाटरप्रूफ की बात करें तो I P X seven water proof के साथ ये आता है और एक साल की वारंटी इसमें आपको मिलती है और ये डेढ़ हज़ार से दो हज़ार के बीच में इसका प्राइस आपको मिल जाएगा। इसका प्राइस भी आप डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं। नंबर फाइव पर है boAt Stone का ग्रेनेड स्पीकर। इसका जो डिज़ाइन है वो ग्रेनेड स्टाइल का है। इसमें आपको कंपनी क्लेम करती है कि 1200 सौ एम एच का बैटरी मिलता है, जो कि आप 50 परसेंट वॉल्यूम पर चलाने पर ये सात घंटे का प्लेबैक टाइम आपको देगा। ये पाँच वाट का स्पीकर है जो कि 350 ग्राम वजन के साथ आता है। दो घंटे में फुल चार्ज हो जाता है। इसके अंदर आपको एक माइक्रोफोन और यानी कि एक माइक और ऑक्स केबल आपको इसमें मिलेगी और एसडी कार्ड का सपोर्ट आपको मिलेगा। वाटरप्रूफ की बात करें तो I P X six standard के साथ ये वाटर, डस्ट और शॉक रेजिस्टेंस के साथ आता है। एक साल की वारंटी और डेढ़ हज़ार रुपये की कीमत के आसपास में आपको ये मिल जाएगा। नंबर सिक्स पर है boAt Stone 170। ये जो स्पीकर है काफ़ी सारे कलर्स में आता है, इसमें आप देख सकते हैं और कोई से भी कलर आप, आप इसमें बाय कर सकते हैं। ये ट्रू वायरलेस Speaker के साथ आता है, यानी कि इसमें आप दो स्पीकर को कनेक्ट कर सकते हैं। ये इसके अंदर फीचर है टी डब्ल्यू एस। ये कंपनी क्लेम करती है कि 1800 सौ एम एच बैटरी के साथ आता है। 70 परसेंट वॉल्यूम पे चलाने पर ये छः घंटे का प्लेबैक टाइम आपको देगा। ये पाँच वाट का स्पीकर है जो कि चार सौ निन्यानवे ग्राम वज़न के साथ आता है और ढाई घंटे में फुल चार्ज हो जाता है। और इसके अंदर आपको माइक भी मिलता है, ऑक्स और एसडी कार्ड का सपोर्ट भी मिलता है। वाटरप्रूफ की बात करें तो I P X six water और स्प्लैश रेजिस्टेंस के साथ आता है। वारंटी इसमें आपको एक साल की मिलती है और जो इसका प्राइस है वो तेरह सौ रुपये के आसपास का आपको पड़ेगा। नंबर सेवन पर है boAt Stone 200। ये जो स्पीकर है ये काफ़ी जाना माना स्पीकर है और इस स्पीकर ये जो कंपनी ने बनाया था शुरू में यही स्पीकर ज़्यादा चलता था, तो काफ़ी अच्छा स्पीकर है क्योंकि इसमें आपका इसका जो डिज़ाइन है वो भी शॉक प्रूफ जैसा है। और इसका जो बैटरी है कंपनी क्लेम करती है कि पंद्रह सौ एम एच में इसकी आपको बैटरी मिलती है। अगर आप इसे पचास परसेंट वॉल्यूम पर चलाएंगे तो ये दस घंटे का प्लेबैक टाइम आपको देगा। तीन वॉट का स्पीकर है जो कि तीन सौ बाईस ग्राम का आपको पड़ेगा और साढ़े तीन घंटे में फुल चार्ज हो, हो जाता है। और माइक्रोफोन की बात करें तो एक माइक इसमें आपको मिलता है और एक ऑक्स का सपोर्ट इसमें आपको मिलेगा, यानी कि ऑक्स केबल आप इसमें लगा पाएंगे। एस डी कार्ड नहीं लगा सकते। वाटरप्रूफ की बात करें तो I P X six water और डस्ट शॉक प्रूफ के साथ ये आता है और वारंटी एक साल की मिलती है। और इसका जो प्राइस है वो एक हज़ार से बारह सौ तेरह सौ के आसपास में आपको पड़ जाता है। अगला हमारा स्पीकर है आठवें नंबर पर boAt Stone 190। ये जो स्पीकर है काफ़ी गोल राउंड डिज़ाइन में तीन, शायद इसमें आपको तीन कलर इसमें आपको मिलते हैं, डार्क ब्लू, ब्लैक और रेड। ये जो है ये भी आपको टी डब्ल्यू एस सिस्टम के साथ आता है, यानी कि आप इसमें दो स्पीकर्स को आपस में कनेक्ट कर सकते हैं। और इसका बात करें फीचर्स की तो कंपनी क्लेम करती है कि 800 सौ एम एच की बैटरी इसमें आपको मिलती है जो कि चार घंटे का प्लेबैक टाइम आपको देती है। इसका पाँच वाट का स्पीकर है जो कि डेढ़ सौ ग्राम का इसका वज़न है लगभग और डेढ़ घंटे में फुल चार्ज हो जाता है। इसमें आपको एक माइक मिलता है और एक ऑक्स केबल का सपोर्ट मिलता है और एसडी कार्ड आप इसमें नहीं लगा सकते। वाटरप्रूफ की बात करें तो I P X seven standard के साथ आता है जो कि वाटर और स्प्लैश स्केयर रेजिस्टेंस के साथ इसमें आपको सपोर्ट देखने को मिलेगा। और वारंटी की बात करें तो एक साल की वारंटी है और प्राइस इसका आपका एक हज़ार बारह, एक हज़ार दो सौ के आसपास का आपका रहेगा। आप कौन सा स्पीकर लेना चाहेंगे कमेंट में लिख के ज़रूर बताइएगा। सभी स्पीकर्स की लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में दे दी गई है, वहाँ जाकर आप इनका लेटेस्ट प्राइस चेक कर सकते हैं और ख़रीदना चाहें तो ख़रीद भी सकते हैं। कमेंट में लिख के बताइएगा आप कौन सा स्पीकर ख़रीदने वाले हैं। अगर इस वीडियो से रिलेटेड या स्पीकर ख़रीदने से रिलेटेड कोई भी आपका सवाल या क्वेरी हो आप कमेंट कर सकते हैं। इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ऐसी वीडियोस पाते रहने के लिए। आपने हमें इतना वक्त दिया इसके लिए थैंक यू.